अगर आपका रिलेटिव, दोस्त या फिर कोई और आपको post के माध्यम से कुछ भेज रहा है और अगर आप ट्रैक करना चाहते हैं कि वो आपका पार्सल post में कहाँ पर पहुँचा, तो आप उसको तो सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप कंप्यूटर में कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। यहाँ पर आपको ट्राई टाइप करना है track speed post और यहाँ पर से सर्च कर देना है। यहाँ पर सबसे पहले ही लिंक आपके पास आ जाएगी ट्रैक कंसाइनमेंट, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, सबसे पहला है कंसाइनमेंट और दूसरा है रेफरेंस नंबर। अगर आपके पास consignment number है तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे, अगर वो नहीं है रेफरेंस नंबर है तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। तो हमारे पास consignment number है तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर अपना consignment number आप एंटर कर देंगे और ये वाला जो कैप्चा है उसकी जितनी भी वैल्यू होती है वो यहाँ पर एंटर कर देंगे, जैसे कि six plus two into eight होता है तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। दोस्तों अगर आपके पास consignment number नहीं है तो आपको अपना consignment number मालूम करना होगा, उसके बिना आप पार्सल को ट्रैक नहीं कर सकेंगे। तो जब आपके दोस्त ने आपका पार्सल आपको भेजा था उस वक्त अगर आपका नंबर उसने डाला होगा तो आपको बाय मेसेज consignment number या रेफरेंस नंबर मिल ही गया होगा। लेकिन अगर आपको नहीं मिला है तो आपको जो पार्सल भेज रहा है उसका कॉन्टैक्ट कीजिए और उसको बोलिए कि उसने कौन सा नंबर ऐड किया था speed post में पार्सल डालते वक्त, तो उसने वहाँ पर जो नंबर दिया था उसी के ऊपर consignment number गया होगा, तो उस नंबर पर से आप consignment number ले लेंगे और यहाँ पर से ट्रैक कर सकेंगे। तो चलिए ये सभी डिटेल एंटर करके सर्च कर लेते। सर्च करते ही आपकी post कहाँ पर पहुँची है वो यहाँ पर पूरा का पूरा स्टेटस आपको शो कर दिया जाएगा। यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि कौन सी तारीख को आपकी post कौन से सिटी में या फिर कहाँ पर पहुँची है। तो अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा।